Welcome to our channel Ayurvedacharya. हम astang hridaye के स्रोत स्थान के ट्वेल्थ चैप्टर dosabhediya adhaya के बारे में पढ़ रहे थे। तो हमने लास्ट लेक्चर में वात पित्त कफ के प्रमुख स्थान के बारे में पढ़ लिया था। अब हम वात पित्त कफ के जो पांच पांच भेद हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट क्या है? प्राण, फर्स्ट क्या है? वात के भेद। वात में कौन कौन से पांच भेद होते हैं? वो होते हैं प्राण, उदान, व्यान, समान और अपान। ठीक है, ये पांच भेद आपको याद रखने हैं। इन सभी भेदों के श्लोक आपको याद रखने हैं, लेकिन उससे पहले समझना जरूरी है, तो हम समझना स्टार्ट करते हैं। तो कोई भी श्लोक मैं जो आपको बताऊंगी उसमें अब मैं तीन डिवाइड डिवीजन करूंगी, जैसा कि इस बुक में किया हुआ है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। अ, कोई भी श्लोक है उसमें सबसे पहले बताया गया कि वो जो भेद है वो स्थित कहाँ रहता है। जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप एग्जाम्पल से मान लो प्राणवायु में आपको समझाऊंगी, तो प्राणवायु में जो उसका स्थान है वो स्थान कहाँ है, ठीक है। फिर उसके बाद वो गति कहाँ कहाँ करती है, कहाँ किस किस स्थान पर वो अपनी गति करती है, क्यों ये इम्पोर्टेंट क्यों है जानना कि कहाँ गति करे कहाँ नहीं गति करे, क्योंकि उससे हम समझ सकते हैं कि अगर वहाँ विकृति हो रही है तो वहाँ पे प्राणवायु का मतलब वहाँ पे भी प्राणवायु जा रही है तो वहाँ पे भी विकृति प्राणवायु कर सकती है, अगर प्राणवायु में विकृति है तो, ठीक है। और थर्ड है उसके फंक्शन, तो प्राणवायु के क्या क्या फंक्शन है उसके बारे में, तो जब हम फंक्शन समझ लेंगे तो अगर वो नॉर्मली चल रहे हैं तो इसका मतलब प्राणवायु सामान्य है, ठीक है, उसमें कोई विकृति नहीं है, प्राकृतिक है। लेकिन अगर उसमें विकृति हो रही है उस फंक्शन में तो हम समझ लें कि प्राणवायु में विकृति है, ठीक है। तो हम जस्ट स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्राणवायु। तो प्राणो अत्र मूर्धगा, मतलब जो प्राणवायु का जो स्थान होता है वो क्या होता है, मूर्धगा मतलब सिर है, ठीक है, हेड रीजन जो है वो प्राणवायु का स्थान है मेनली, ठीक है। उरा कंठ चरो, मतलब वो कहाँ का विचरण करती है, कहाँ कहाँ गति करती है प्राणवायु, उरा, उरा मतलब मैंने आपको बताया चेस्ट, ठीक है, पिछले लास्ट लेक्चर में बताया था उरा, ठीक है। तो उरा मतलब चेस्ट रीजन में, और कंठ हो और कंठ मतलब थ्रोट रीजन में, तो कंठ में उरा स्थान में वो विचरण कर सकती है। और मेन उसका जो स्थान क्या है वो है हेड। आपको मैंने ये पर्पल कलर से हाईलाइट किया हुआ है, आपको सभी भेदों के स्थान अच्छे से याद होने चाहिए, ठीक है, कि कौन किसका स्थान क्या है, क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव में पूछता है और आपको पीजी लेवल पे भी पूछेगा तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। ये तो मस्ट वाला, ठीक है, चीज़ है, ठीक है। उसके बाद आ, उसकी गति क्या क्या कार्य करती है प्राणवायु, तो प्राणवायु क्या क्या कार्य करती है, बुद्धि, हृदय, इंद्रिय, चित्त, ड्रग। बुद्धि, ठीक है, हृदय, इंद्रियां और चित्त मतलब मन, इन सबको क्या करती है, इन सब का नियमन करती है, ठीक है, इन सबको मेंटेन करके रखती है कौन, प्राणवायु। कि बुद्धि कैसे कार्य कर रही है तो वो भी प्राणवायु के अधीन होता है, हृदय कैसा कार्य कर रहा है, इंद्रियां जो पांचों पंचदश इंद्रियाँ हैं वो कैसे कार्य कर रही हैं, पंचदश नहीं में एकादश इंद्रियाँ जो कैसे कार्य कर रही हैं वो, ठीक है। एकादश इंद्रिय में मन भी आ जाएगा तो उसको भी मान लीजिए। और ये कैसे कार्य करते हैं, उनको मेंटेन करना किसका काम होता है, प्राणवायु का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्राणवायु, सारी पांचों वायु में से प्राणवायु सबसे इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको पहला स्थान दिया गया है। उसके बाद क्या कार्य करती है, षष्ठीवन। षष्ठीवन मतलब स्प्लिटिंग मतलब थूकना, ठीक है, थूकना या लाल श्रावण, आप कुछ भी बोल सकते हैं, ला, लाला जो श्रावण होता है वो, या स्प्लिटिंग, इसमें से कोई भी आप षष्ठीवन। छब्दू, छब्दू मतलब छींकना, स्नीजिंग, ओके। और उद्गार, डकार लेना, उद्गार होना आपने सुना होगा। उद्गार भी किसका कार्य है, प्राणवायु का। मतलब आप जो भी छींक रहे हैं, आप स्प्लिट कर रहे हैं, उद्गार ले रहे हैं, वो सब किसका कार्य हो रहा है, प्राणवायु का कार्य हो रहा है। निश्वास, निश्वास मतलब इंस्पायरेशन, निश्वास से मतलब आप समझ सकते हैं कि सांस, जो भी श्वसन की क्रिया हो रही है, इंस्पायरेशन हो रहा है, वो भी प्राणवायु के अधीन होता है, वो भी प्राणवायु का कार्य है। अन्न प्रवेशकत, अन्न प्रवेश का मतलब अन्न को निकलना, ठीक है, स्वॉलिंग ऑफ फूड, ये भी किसका कार्य है, प्राणवायु का कार्य है। तो ये सब आपको इसको तोड़ तोड़ के पढ़ना पड़ेगा। ये श्लोक आपको याद रखने, सारे श्लोक याद रखने हैं, खासकर वात के पांच प्रकार वाले श्लोक तो याद रखने हैं कि आप बार बार एक एक करके याद करोगे तो जरूर भूल जाओगे। उदान वायु, उदा स्थान मतलब जैसे कि मैंने येलो से हाई नीचे अंडरलाइन किया हुआ उदा स्थान, उदान वायु का जो स्थान है वो उदा है, उदा मतलब चेस्ट रीजन, ठीक है, उदा मतलब चेस्ट रीजन। उदान नासा नाभि गलाचरित मतलब वो और कहाँ का विचरण करती है उदान वायु, नासा मतलब नोज रीजन में, आ, नाभि, ठीक है, अम्बेलिकल रीजन में, और गले थ्रोट, थ्रोट रीजन में, तीन जगह पे कहाँ का, नोज, अम्बेलिकस और थ्रोट, इन तीन रीजनों में भी वो मूवमेंट करती है। और उसके का, क्या क्या कारण है उदान वायु की, उदान वायु के बहुत आ, वाक्य प्रवृत्ति, प्रयत्न, ऊर्जा, बल, वर्ण, स्मृति, क्रिया। तो उदा प्राणवायु के बाद सबसे जो इम्पोर्टेंट वायु है वो कौन सी है, उदान वायु, ठीक है। तो उदान वायु को क्या क्या करें, हम जो बोलते हैं वाक्य प्रवृत्ति मतलब जो भी बोल रहे हैं वो स्पीच का कार्य भी उदान वायु करती है। प्रयत्न, प्रवृत्ति, वाक्य प्रवृत्ति एक ही वर्ड है मतलब बोलना, ठीक है। प्रयत्न, कोई भी आप कार्य कर रहे हो तो उसमें जो प्रयत्न के लिए आप जो उठते हो, खड़े होते हो, जो भी प्रयत्न करते हो वो भी कौन करवा रहा है, उदान वायु करवा रही है। बल, ऊर्जा और बल, ऊर्जा मतलब काइंड ऑफ पावर दे रही है आपको, एनर्जी दे रही है, बल दे रही है मतलब स्ट्रेंथ दे रही है, तो वो भी क्या कार्य करती है, उदान वायु। आपने देखा होगा जो इंसान कमज़ोर होते हैं, अच्छे से सांस वांस नहीं ले पाते, कोई सांस की बीमारी होती है, तो उनमें ऊर्जा भी नहीं होती, स्ट्रेंथ भी नहीं होती है ना। तो इसलिए उदान वायु मेनली उनमें उदान वायु की विकृति होती है। इसलिए अगर आ, किसी इंसान में उदान वायु प्राकृतिक रूप से होती है तो उसकी फिजिकल बोलने की भी जो क्षमता होती है, बोलने की जो स्पीच रहती है वो भी बहुत क्लियर होती है, वो भी बहुत बोल्ड होती है, अच्छी होती है, फिजिकल एक्टिविटी बहुत अच्छे से करता है, एनर्जी रहती है बॉडी में, ठीक है। वर्ण, वर्ण भी एक इंपॉर्टेंट है जैसे जो कि आपको याद रखना है। वर्ण, वर्ण मतलब जो कॉम्प्लेक्शन है, ठीक है, कलर है, वो वो भी बहुत अच्छा रहता है, ठीक है। वर्ण से आप यहाँ पर ये मत समझिए कि उदान वायु अच्छी है तो गोरा वर्ण गोरा होगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता। कलर that mean वर्ण का जहाँ पे भी यूज़ आता है वहाँ पे कॉम्प्लेक्शन से बोला जाता है कि उसकी जो प्रभा है, ठीक है, वो अच्छी होती है, देखने में चमकदार चेहरा रहता है, मतलब वैसे स्किन गुड होती है इन कंडीशन। ऐसा नहीं कि कलर डार्क स्मेल इससे कुछ नहीं होता। जब आप इंद्रिय स्थान पढ़ोगे ना चरक का, तो आप वहाँ पे पढ़ रहे हैं प्राकृतिक वर्ण और विकृत वर्ण, तो आपको समझ आएगा कि किसी का कलर विकृत उससे कुछ नहीं होता। That is complexion what we Acharya refers, okay, one to वर्ण। एंड then Smriti, memory power भी अच्छी होगी उस व्यक्ति की। तो ये सब किसके कार्य हैं? उदान वायु के। और उदान वायु और प्राण वायु का थोड़े थोड़े समान से हैं, क्योंकि आप थोड़ा कि बुद्धि, हृदय, इंद्रिय, चित्रडक को नियंत्रित कर दी और यहाँ पर बोल दिया कि वर्ण और स्मृति को भी कर दिए, तो एक थोड़ा सा सिमिलर हो रहे हैं। लेकिन आपको अगर श्लोक आप याद रखोगे तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे, ठीक है, इसलिए आपको श्लोक याद रखना है। और कोई डाउट हो तो प्लीज़ पूछिए। हाँ, व्यान वायु, थर्ड वायु इस व्यान वायु, व्यानो हृदय स्थिता कृत्स्न देहचारी महाजवा। तो जो व्यान वायु का लोकेशन है, स्थिति कहाँ है? हृदय में, हृदय में, हार्ट में स्थित रहती है। और कहाँ कहाँ विचरण करती है? कृत्स्न देहचारी महाजब, कृत्स्न देहचारी मतलब पूरे शरीर में, पूरी देह में ये विचरण करती है। तो हाँ, फिर महाजवा, महाजवा का मतलब होता है, महाजवा का मतलब होता है स्पीड, बहुत पूरे शरीर में गति करती, पूरे शरीर में तेज गति से प्रवाहित होती रहती है, ठीक है। गत्य अपक्षेप उत्क्षेप मतलब ये क्या क्या करती है व्यान वायु। व्यान वायु का कार्य है, फंक्शन है कि हम अपवर्ड मूवमेंट, डाउनवर्ड मूवमेंट, उठना बैठना, ये सब जो चलना, ये सब में जो हेल्प करता है वो होती है व्यान वायु, क्योंकि वो पूरे शरीर में फैली हुई है। और निमेष उन्मेष मतलब निमेष मतलब पलकों को झपकाना, उन्मेष मतलब पलकों को उठाना, ये सब कार्य भी किसके द्वारा होते हैं? व्यान वायु के द्वारा होते हैं। तो ये सब व्यान वायु, व्यान वायु के कार्य हैं। और भी जो भी बॉडी में नॉर्मल गतियाँ होती हैं वो सब व्यान वायु के द्वारा होती है। इसमें लिखा हुआ प्राय सर्वा क्रिया तस्मिन प्रतिबद्धता शरीरम, पूरे शरीर में जो भी गति होनी है वो सब व्यान वायु की हेल्प के द्वारा होती है, ठीक है। ऑल्सो एक जगह पे ये भी बोला गया है कि आप जब आगे पढ़ोगे कि केदार केदारी कुल्या न्याय और अदर अदर न्याय जिसमें कि पोषण कैसे होता है, धातु निर्माण कैसे होता है बॉडी में, वो बताया गया है। तो वहाँ पे एक बताया गया एक अरुण दत्त द्वारा कि व्यान वायु क्या होती है, पोषक जो न्यूट्रिएंट होते हैं उसको एक साथ पूरे शरीर में फैला देती है। तो इसलिए व्यान वायु ऐसे पूरे शरीर में कार्य कर रही है और पूरी बॉडी को नरिश करती है। तो ये भी आप समझ सकते हैं। आपको भी कंफ्यूज हो तो आप जब पढ़ोगे क्रिया शरीर में तो आप समझ जाओगे, तो don't worry about that. And again next is समान वात। समान वात मतलब समान वायु। समान वायु कहाँ पे स्थित रहती है, उसकी लोकेशन क्या है? अग्नि समीपस्थ। अग्नि समीपस्थ मतलब अग्नि से यहाँ पर जठर अग्नि को, डाइजेस्टिव पावर को माना गया है। तो वो जो जहाँ पर हमारी डाइजेस्टिव अग्नि होती है वहाँ के उसके आसपास, मतलब अम्बिलिकल रीजन समझ लीजिए आप, वहाँ पे स्थित रहती है समान वायु। और कहाँ पे कहाँ पे गति करती है? कोष्ठ चरिता सर्वता। और जो हमारा कोष्ठ होता है वहाँ पे वो विचरण करती है। तो कोष्ठ यहाँ पे आप नॉर्मली रिफर कर सकते हो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से, तो ये समझिए कोष्ठ से। फिर उसके बाद क्या क्या फंक्शन होते हैं इसके, समान वायु के फंक्शन क्या होते हैं? अन्नम ग्रहति पचति विवेचति मूर्छति, मतलब अन्न को ग्रहण करना, ठीक है, उसको ग्रहण करना। जैसे ऊपर स्वलो तो हमने प्राण वायु से किया था, लेकिन उसके बाद नीचे उसको ले जाना वो समान वायु का कार्य होता है, ठीक है। आमाशय में ले जाना, पचती उसका पाचन करना अन्न का, और विवेचती मतलब उसमें से आ, जो आप सार किट्टे पढ़ते होंगे ना, सार भाग मतलब जो उसका पोषक तत्व न्यूट्रिएंट है वो अन्न का ग्रहण करना, और जो अन्न के you know waste product है, मल पदार्थ है, किट है, उसको अलग करना। तो ये कार्य भी कौन करती है? समान वायु, ठीक है। उसके बाद लास्ट हमारी वायु कौन सी है? अपानो अपानंगा शोणी वस्ती मेड़ो उरु गोचरा। तो अपानो अपानंगा मतलब अपान वायु कहाँ रहती है? अपांग में। अपांग मतलब बॉडी का लोअर जो लोअर लिम्फ का जो पार्ट होता है ना, उसको हम अपांग मानते हैं कि लोअर जो नाभि से नीचे का जो पार्ट है वहाँ पे अपान वायु कार्य करे। तो वहाँ के कोई भी कार्य होते हैं, वहाँ पे क्या क्या होते हैं, शॉर्ट शोनी स्थित होते हैं, पेल्विक रीजन, बस्ती, you know bladder, मेड़, पेनिस रीजन, उरु ग्राउंड रीजन, ये सब। उरु मैंने आपको पता ना लास्ट टाइम, उरु और उरा, उरा मतलब चेस्ट और उरु मतलब थाई रीजन, ठीक है, ग्रॉइन रीजन। तो वो उसके बाद इसके क्या क्या कार्य हैं? शुक्र आर्तव शक्रन मूत्र गर्भ निष्क्रमण क्रिया। तो जो भी लोअर रीजन के जो भी गतियां होती हैं वो सब किसके द्वारा होती है? अपान वायु के द्वारा। जैसे शुक्र का भी elimination of semen, menstrual fluid, menstruation, you know faeces, urine और इवन ना शिशु फीटस, तो वो सब कार्य किसके द्वारा होते हैं? अपान वायु के द्वारा। तो हमने ये वात के बारे में पढ़ा, अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे पित्त के बारे में।